रोशन घर के बाहर बैठा है, वो पार्वती का इंतजार कर रहा है। दादी आ जाती है। रोशन पूछता है, दादी पार्वती दीदी किन्ने बाड़ी? दादी कुछ नहीं बोल बोल पाती। रोशन कहता है, दादी चुप काहे बाड़ू, बताई ना दीदी के बारे में का पता चलल? दादी की आंखों से आंसू आ जाता है। वह कहती है, रोशन हम सारा गांव छान मार छान मारली, केकरा से ना पूछनी, लेकिन पार्वती के बारे में कुछो पता न चलल। पता ना का भइल हमरा बच्ची के। रोशन कहता है, ऐसा ऐसन कैसे हुई? दीदी तो बहुत समझदार बाड़ी, वो ऐसे कहाँ चल जाई? हमरा हमरा से तो भेंट भेंटे ना भइल कि हम पूछती, का तोरा से वो कुछ ना कहली? दादी कहती है, कुछ बतवले रहती तो हम खोज के ना ले अवती। हमरा तो मन बैठ जा रहल बा बैठ बैठल जा रहल बा। न जाने कितना तरह कितना तरह के बुरा बुरा ख्याल आ रहल बा। अब का करी? कलिकांत के भी तबीयत तबीयत ठीक नहीं खे कि उनका से कही कि कहीं खोज के ले आब आवे। हम इतनी दूर गईनी तो थक गईनी। दादी रोशन से कहता कह दादी रोशन से कहती है, अच्छा सुन, बड़का बड़का बाऊ बड़का बाऊ के तो ए बात पता नहीं खे नु प, पता नहीं खे नहीं खे नु भइल। रोशन कहता है, ना दादी, लेकिन पार्वती दीदी आखिर गईल तो गईल कहाँ? ना दादी, लेकिन पार्वती दीदी आखिर गईली तो गईली कहाँ? का जाने कौनो मुसीबत में तो ना फंस गईली। दादी कहती है, अब का बताई हम अब का बताई हम अब तो छठी मैया के भरोसा बा, उहे हम उहे हमार पार्वती के रक्षा करी है। माई हमार पार्वती के घर से अब घर घर ले आव। बिन माँ के बच्ची बाड़ी, रउए ओकर माई के फर्ज निभाई। तभी हम देखे हैं कि मीना यह सब छिप कर सुन रही है। वो खुश होकर कहती है, ई तो बहुत निम्मन खबर बुढ़िया सुना देली। ऊ कहीं ना मिलल, मतलब ऊ गईली गईल गईली अब ऊपर। अच्छा बा ना मिले।
डा दाह संस्कार के खर्चा भी बाची। जंगल जंगले में कउनो बाघ सियार खा जाए त अच्छा। ई ई घर के सारा जमीन जायदाद हम हमार बच्चन के हो जाए।